नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज लॉंचर पर मैं हुर्फोक वांट्रेग। कल सभी टेलिविजन चैनल्स पर आपने एक्जिट पोल देखे होंगे। पूल यदि इसका देखा जाए तो 542 सीटों पर क्या गया एक्जिट पोल, करीकरीब 13 एक्जिट पोल है। उसमें NDA को याने BJP और उसके साथ ही कुन्वे को जिसमें सिवसेना है, उद्धव ठाकरे की अजित पवार की NCP है, जन्ता दल उनाइटेड है, अपना दल जैसे छोटे-पोटे है, TDP एक बड़ा दल है। सब मिलके 365 पे जाते रहे दिखाई देती है, और इंडिया गडबंदन 145 पे सिमट गई है। दोनों विदानसभा तेलंगाना, आंदरप्रदेश और ओडिसा जो विदानसभा है, जहां पर BJP की शायद विदानसभा में सीटे ठीक हो जाएगी। एक्जिट पोल तो केरल में भी, एक्जिट पोल तमिलनाडो में भी, एक्जिट पोल आंदरप्रदेश में भी, एक्जिट पोल तेलंगानामी भी, दक्षिन के सभी राज्यों में भाजय पाखा, खाता, खोलता हुआ दिकाई दे रही है। एक्जिट पोल क्या थे लगातार आप भी हम लोगों को सुनते आ रहे हैं पिछले तीन मैने से फेज बाइफेज ग्राउंड रिपोर्टिंग सब कुल मिलाकर सत्ता के पक्ष में एक लहर थी लेकिन एक्जिट पोल एकदम विपरीद दिखते हैं तो दो टाइप के मुदीची को आ रहे थे तब मैं एक बड़े चैनल पे थे नाम इशले नहीं नहींगा कि नाम लिया तो एजेंसी का भी नाम पता पड़े जाएगा और एजेंसी का मुखिया मेरे पास ही बैठा वह था एक्जिट पोल का फाइनल मैं बैठने के पहले एंकर आने थे कि अधिक दल खड़ा किया था लेकिन केश्व भाई के इंफर्मेशन से कि कॉंग्रेश ने कई जगा पैक्ट किया है और इस बार मुदी जी 120 क्रॉस करें तो आश्चरे नहीं होगा उन्होंने तुरंत अपने लैप्टॉप में वही के वही एडिश्मेंट किया और 120 प्लस लेकिन उसके पीट सुनती है एग्जिट पोल उस एजैंसी के मालिक की कि जब ऐसी ही एक पार्टी में बात करते हुए उसी एडिटर ने उनको कहा कि भाई तुम्हारा तो मज़ा आ गया इस बार गुजरात का पॉल तो उनने कहा कि मैसा भी ये अशुग जी ने आखिट पार तो हमने देखा कि मेडिया का यूज कैसा धालना बनाने के लिए किया जाता है कई बार आप कुछ धानली करने होते हैं और उस धानली को सपोर्ट करना होता है तो वह सपोर्टिंग में आपको क्या चाहिए तो आपको ये एक्जिट पोल हो तो ये मांसिश्टी बदी ये एक्जिट पोल भी कह रहे थे इतनी सिटे आ रही होगी तो फिर आपको मैंने प्रशन करने में ठीक होता है जब एजंश्या मैनिप्लेट करती है तो यदि उन्हें ने ताइक कर लिया कि महमें सत्तापक्स को इतनी सिटे देनी है तो फिर वह रिवर्स इंटिक उसका कै प्रशन के तोर पे यदि उनको एंडिये को 300 पर सीट देनी है तो फिर एंडिये के घटक दल कौन है क्या है इसका एक कैल्कुलेट करते हुए पीछे पीछे जाते हैं और फिर एन में पहुंचते है जनरली सर्वे पीछे से आगे टोटल तक आते है और टोटल होती है कई ब बिना सोते समझें आकड़े देता है और पीछे रिवर्स इंटिग्रेशन नहीं करता और फिर कहीं विसंगतिया सामने आती है और वह सब्सक्राइब लगती है अब इस एक्जिट पोल हमारा के एक्जिट पोल है मेरा आशोक वान खड़े का व्यक्तिकत क्या एक्जिट पो पार्टी जो पास्वान परिवार की पार्टी है उसकी सीटे छे बताई जानी है जबकि लड़ ही पांच रहें यह जब टेबल पर सर्वे होते हैं और बैकवर इंटिग्रेशन नहीं करते हैं आपको पता भी नहीं कोन राज़े में कितना जीत रहा है इसलिए फिर आकड़ कॉंग्रेश नहीं लड़ रही है लेकि इस कॉंग्रेश को 13 ते पंद्रा दे रहे हैं तो हमको लगा चलो साइब डियम के को जोड़ा होगा इसमें और वहां पर याई डियम को कुछ इतवा रहे होंगे लेकिन डियम के को भी अलग से 20-22 सीटे दे रहे हैं पर कि उसी सज्टन को जानना जाता है कहते है कि चर्चा है कि पी एमो से बन क्या है है ऐसा ही महराश्ट में आशर्य में सबसे ज्यादा भाजपा को नुखसान होगा ये सभी कहते है ये इवन ये गोधी एक्सेट पोल भी कही ना कहीं उनको 20 सीटों का वहां पर नुखसान बत में कॉंग्रेस ने सतरा लड़ी सीवस्यना ने 21 लड़ी और शरत पवार ने 10 लड़ी सीवस्यना ने 21 अब दूसरी साइड पर यदि हम बात करें तो वहाँ पर अजित पवार ने चार लड़ी एकना शिंदे ने 15 लड़ी अब बाकी बची हुई 26 सीटे वह बीजेपी लड़ी बीजेपी 26 और चार एजिपी 30 हो गई बीजेपी 29 लड़ी स्वरी माफ किजेगा तोड़ा कर्केशन गर्बढ़नी होना चाहिए बीजेपी 29 लड़ी चार अब ये सिंदेरियों मैंने बताया फिर से महाराष्टर में बताता हूं आपको कॉंग 28 सीटे है कॉंग्रेश 17 लड़ी उद्धव ठाकरे 21 लड़े और शरत पवार 10 लड़े ये 48 हो गए दूसरी तरफ उनके खिलाफ एंडिय गड़ बंदन लड़ा जिसमें अजित पवार 4 लड़े एकनाशिंदे 15 लड़े और 29 सीटे जो है वो बीजेपी लड़े अब एगज पोले बताते है कि उद्धव ने 14 सीटे जीत और एकनाशिंदे भी 8 से 10 सीटे जीत रहे हैं मतलब एकनाशिंदे 15 लड़ रहे हैं उसमें से 8 से 10 हम कंजर्वेटिव आकरा 8 भी पकड़ लें तो 9 सीटे वो हार रहे हैं कोन एकनाशिंदे 15 लड़ रहे हैं उसमें से 9 हार रहे हैं आठ जीत रहे हैं लेकिन एकनाशिंदे जो 15 लड़ रहे हैं उसमें 13 वो उद्धव के खिलाप लड़ रहे हैं मतलब यदि उन्होंने 9 सीटे जीती तो कम से कम 7 सीटे जो है वो उद्धव के खिला आप लड़ रहे हैं तेरा सीटे जो साथ सीटे वह है जो उद्धव के खिलाप को जीते अब गणित देखिए उद्धव को भी चौदा सीटे दे रहे हैं एक इसमें से और साथ सीटे उद्धव हार रहे हैं इनके साथ तो यह आकड़ा कैसा बैठता है यदि दस सीटे जीत रहे हैं शिंदे तो पंद्रह सीटों में से तेरा सीट तो वह उद्धव के खिलाप रण रहे हैं इसका मतलब उद्धव की हम दो सीट भी छोड़े कि किसी और के तो तेरा सीट है जो उद्धव के सामने है वह तरा की द्रने परणे सीटिय और उद्धव के सामने तेरा सीट उपर है इसमें कौन जीत रहा है यह विसंगतिया जो है इन विसंगतिया तब आती है सामने जब आपके एक्जिट पोल मैंनेजड आपने टेबल पर बनाये आपको पता भी नहीं कौन प्रदेश में कितना जीत रहा है इसलिए यह 365 365 पर जा रहे हैं हम यह मांनते ह तपासी अजित्पावार एक सीच नहीं जीतर है एक नाशिंदे दो सीटे बड़े मुश्किल से जीत रहे हैं तमिल आंदर प्रदेश में जो यह सीटे जीत रहे हैं टीडीपी के साथ वो टीडीपी अकसर जिनके साथ चुनाव लड़ा उनके साथ जाने तो तैयार नहीं होते हैं मुसल्मान को 4% रिजर्वेशन है और मुसली मज्जिद को 5000 रुपए महिना मेंटेनस है क्या बीजेपी यह देने देगी और यदि बीजेपी यह देने देगी तो फिर आंदर प्रदेश में देने देती है साथ में खड़ी है तो फिर पूरे देश के क्यों नहीं है सवाल इसके पहले भी चंद्राबाबु नाडू जब एंडिया से बाहर निकले थे वह अब नरेंद्र बोधी के इस्षु पहिंगे तो भी 277 मेरे हिजाब से बहुत आखड़ा यह लगता है क्योंकि मैं बीजेपी के 303 के परफार्मेंस से भी इनी पीछले परफार्मेंस से भी उनको जच करूँ तो मुझे मोटे-मोटे तोर पे मोटे-मोटे तोर पे जो मिनिममम ब्लॉस में पकड़ता हूं उन्हें करनाटक में करीकुरी दस सीटों का लॉस है जो यह देने को तयार नहीं है महारास्ट्र में मैं बहुत कम बोला 20 सीटों का लॉस जो यह भी बताते हैं तेलंगाना, चातिसगर्ड, मध्यपुदेश, राजस्तान, हर्याना, यह सब मिलाके 15 का घटा रहा हूं सिटे, उत्रप्रदेश में मैं 10 सिटे घटा रहा हूं, बिहार, बंगाल, आसाम, हिमाचल प्रदेश, उत्राखंड और बाकी नॉर्थीस्ट, सारी मिलाके मैं 15 सिटे घटा रहा हूं, तो मेरे हिसाब से 70 सिटे का, 300 में से 70 निकाले, तो आप 230 सिटे आ जाते हैं, 235 सिटे आ जाएगी, 235 और एंडिये घटबंदत का क्या हाल होगा, नितिश साथ में रहेंगे, चार तारिक के बा जब तक चुनाओ की नतीजे नहीं आते हैं, लेकिन मैं मशीनों पे, मैं न्यूज लांचर पे कम से कम, मैं तो लगातार मशीनों के खिर, बोल नहीं रहा हूं कि मशीने यूज़ भी है या मशीनों पर हालेकिन मुझे ये बहुत आशंका है, क्योंकि सबसे जादा सीटे प पूर्व बढ़ना, पहले फेस के बारा दिन बाद और दूसरे फेस के पांच दिन बाद, जो चुनाओ आयोग ने फाइनल आकड़े दिये, उसको बारा दिन की लगे, पांच दिन की लगे, ये बता, ये वो कहते हैं कि हमरे पास मैंन पावर नहीं है, इसके पास इतना ही म सबचते हैं कि रात को साथ बज़े बाद भी वोटिंग चलता रहेगा, क्योंकि पाच बज़े जिस आकड़ी आदमी को कोट ठोकन दिया जाता है, लाइन इतनी लंबी है कि उसको निप्टा ते निप्टा तो आपको रात को आठ नो बचते हैं, लेकिन कहीं दस प्रतिशत यदि आपका साथ बज़े का आकड़ा जो आया है, उसके बाद दस प्रतिशत की बढ़ती होती है, इसका मतलब जुसे जिस सुबह साथ बज़े तक क्या वोटिंग होता रहा, सवाल ये है, ये दस प्रतिशत कैसा बढ़ा, इसका जुगार तो चिनाव आयोग सरोच नियाल कि ग्रह मंत्री हमें शाथ देड़ सो कलेक्टर से बात कर रहे थे, डीम से बात कर रहे थे, कलेक्टर जो पूस्ट होती है, डीम जो होते है, वही सर्टिफिकेट देते है, कई बार हेर फेर होती है, वो सर्टिफिकेट चुनाव हारने पर भी सर्टिफिकेट मिल जाता है, वो बताता है कि हार्गी तभी कम मार्जिन की हो 2000-3000 की तो उसमें खेल हो जाते हैं कि नहीं यह जित गए यह रिजेक्ट हो गए है फिर उसके बाद आप कोट जाते रहो और कोट में होते रहे कई जगह यह भी जुगार किया जाता है कि रूल यह है कानून यह है कि पहले पोस् यह थां कि एक बंडल गिनने के बाद फिर मशिन शुरू करते हैं और फिर सब मशिनेगे खतमने के बाद फिर पुस्टल बैलेट निकलता है जहां 1 1200-200 तक की हार जीत है वो पोस्टल बैलेट में उलट फिए हो जाता है इसा केस गुजरात के हाई कोट में भी आया था जहां हाई कोट के एक जज मुझे मिले और उनोंने बताया कि फिर मैंने जब उनको कहा कि जब पॉस्टल बैलेट अपने पूरे क्यों गिनाया तो उनोंने का कि सब कानून ये है कि शुरुआत पॉस्टल बैलेट से होनी चाहि पानी को जाएगा कोन कितना अंदर है कोन कितना बाहर है तो चुनाओ के नतीजे आने के बाद मैं कम से कम 235 पर ठीका हूं और फिर यदि यदि चुनाओ के नतीजे ऐसे आते तो मैं मशिन को नहीं बोलूँगा लेकिन फिर यह मैनिपिलेशन जो होते पर्षंटेज बढ़ करनी होगी किस कॉंस्ट्यूंसी में कितना पर्षंटेज बढ़ा और वहां बीजे को कितनी बढ़ती यह भी देखना होगा उधारण के तोर पे महाराष्ट के चंदरपूर डिस्ट्रिक है जहां 2019 में कॉंग्रेस के एक ही 48 में सीट में महाराष्ट में और वह चंदरपूर की थी बालुधानोर करकी बालुधानोर करकी दुर्भाग्य प्रोडम महुत बृत्ती हो गई ऐसे में उनकी पत्नी वहां और विधायक है पिछले पास साल से उन्हें एक इंदिया कॉंग्रेस में और बहुत अच्छे सिंपैथिक के साथ वह चुनाव लड़ी है और उसको पर फिर सही मायने में आकलन कहां कितर किसना खेल किया हमपायर ने कितना साथ दिया सही में बैटिंग हुई नहीं हुई कि रंस कैसे बोगस भरे गए यह सारी बाते चुनाव के नतीजें आने पर जब बूत वाइस लोड़ होगा चुनाव आयोगी इस पर करता की नहीं करत चलता रहेगा लेकिन जनता के बीच में हम कहें थे हमने नफस टटोली थी पूरे कई राज्यों का दौरा मैंने किया हमारे टीम खासकर उत्रप्रदेश में काफी देर रही उत्रप्रदेश में बहुत प्रमण किया इन सभी के आकलन के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे लेकिन फिर पाकि सारी लोगों ने ऐसी गाल मिली करना है तो फिर लोग तंतर कहां पर तो क्या लोग जाजिश्ट करेंगे यह नतीजे समय बताएगा क्योंकि जनता के भविश्य के गर्म में क्या है यहां मैं बता सकता हूं आप बता सकते हूं कुल मिलाकर यदी यह 365 आग होगा इस संग के बगएर भी हम इतनी से डिला सकते हैं यदि यह बीजेपी ने प्रूकर गया फिर संग की अपनी खुद की अहिमियत क्या होगी संग कि अपने वजूद को बचा पाएगा नहीं बचा पाएगा सवाल यह है यह संग पूलर उससे सरणर होगा अगला सरसंग बचालत क्या मोदी जीता ही करें यह भी देखने वाली बात है कई चीज़े हैं भाजपा में भी बहुत सारी चीज़े होगी दूसरी तरफ विपक्ष भी इसके बाद एकदम नाव में धोके घर बैठता है यदि नतीजे विपरित आयता है नतीजे जो चाहे वह आए वाती यह देखना है क्योंकि कासकर कुछ काउबेल्ट में आमने सामने कॉंग्रेस और बीजेपी है वहाँ इसी जादा नुक्सार हुआ तो फिर कॉंग्रेस की बड़त है नहीं तो करनाटक तेलंगाना चैटिसगर्ड मत्यकुदेश राजस्तान माचन उतराकंड यह राज्य है यह राज्य है जहां बीजेपी का घट ये कॉंग्रेस की बड़त होगी बाकि सब्सक्राइब जबी जगहा पर रिजनल पार्टिया है महराष्टर में भी कॉंग्रेस का वजुद था लेकिन महराष्टर पे छे पार्टिया है दो सिव सिनाद दो राष्ट्रवादी एक बी बागी एक्जिट पोल की कैसी पॉल खोलती है जितने लड़ी नहीं उससे जादा सीथे दी जाती है और जितने आमने सामने लड़ रहे है क्या दोनों को ही जादा सीथे दी तो फिर दोनों कहां लड़े एक नाशिन्दे का और उद्धव का 15 में से तेरा जगह पर उद्धव एकना सामें सामने हैं और दोनों जीत रहे हैं तो यह कैसा संभव है कि यह तो वही जाना है जाने जो बताएंगे और यह इंग्जिक पॉल और्डरी मार्केट में है यह कोई महीं रॉकेट साइंस या कोई बहुत इन्विस्टिकेशन नहीं बताता आज इतना ही कल फिर आता हूं किसी विशे की साथ तब तक के लिए दिखते रहेगा जूज लांचर नमस्कार